दिन्दा कि नश करके शिद्दत को प्राप्त हो गए भगबान महावीर भगबान महावीर पबाप्री जब्य शिद्द छेतर से निरवान को प्राप्त हो गए और लोकों ने इतनी बक्ति की कि वहां की मट्टी उठा उठा करके वहां तलाब बन गया इतने विशाल जो है वह आज भी वहां चमतकार आपको देखने को मिलता है जैसे भगवान मोक्ष का समय हो जाता है छत्री अपने आप भूमने लग जाती है छत्र अपने आपने हिलने लग जाता है ये महाबिर भगवान का आज भी जो है निर्वान कल्यान का विशिष्टा देखा जाओगा उसी समय अगनी देवाकर के जो भी नक केस बैठे बचा था उनको जो है अगनी सपर्स कराते है और बाकी देहे जो एक कपुर की तरह पूरा विश्ट के अंदर विखर जाता है कपुर की तरह विलीन हो जाता है और निर्वान कल्यान उस्सो सुबह हो जाता है मोद मनाते हैं और आनंद मनाते हैं और उस्सहा मनाने के साथ ही भगवान का निरवान कल्यानक का कल्यानक मनाते हैं इंदरादी, चतुरनिकाय देव और स्रावक स्राविका लोग, उसके बाद जो है सिंध्या के समय जो उनकी शिश्य, गोतम, गनदर, प्रमुक थे, उनको केवल ज्यान हो जाता है। और केवल ज्यान अवे सुबह निरवान लड़ु चड़ाया और साम को जो है केवल ज्यान होने के बाद, परतिष्ठा शास्त्रों में आप देखिए, जब भी पंचकिल्यान होता है, समोशन होने के बाद, इंदरों का आगमन होता है। अने को जो भक्त वरगारिया करके उनके जो है पूजा करते हैं, भगवान का गोतम गनधर का पूजा करते हैं, और उसके बाद विशेष्ट पूर्ण जो समोशन था, समोशन की पूजा होती है भाई रूप में, तो अंतरंग लक्षमी और बहीरंग लक्षमी अनेक साहित्य गरन्तों में समोशन को भाई लक्षमी माना है, और अंतरंग लक्षमी बाही लक्षमी शरूप जो है उनकी पूजा हुई, और वही प्रता जो है शुरू हुआ, और रिद्धी सिद्धी के प्रतिक गोतम गंदर को माना है। और रिद्धी के संपन मैंने कई बार कहा अगर आपके घरों में रिद्धी प्रकट हो जाए वो कभी आपके जीवन को छोड़ के नहीं जा सकती है। मंत्र के साधना कभी छुड़ सकता है प्रिद्धी कभी छुड़ता नहीं है। तो आए यही जो है संस्कृति और संस्कार हमारे भारती संस्कार की हर जहिन के घरों में होना चाहिए। पर साम के टाइम पर लक्षमी पूजन होना चाहिए। अब पहले दिन करते हैं वो हिंदु प्रमप्रा के अनुसार है। वो जो भी प्रदुश काल वो काल ये काल वह जो है भी हमारी संस्कृति नहीं है। यह जो है संस्कृति अंडिया धर्मों की संस्कृति है। लासाक्षात जो है महावीर के संदेश को ग्रहन करते थे और वो ग्रहन करकरके आप तक पुचाते थे। उस सरूप जो है द्वादशांग महा सरस्वती के सरूप में वहां जो है पूजन अर्चन की विधान आता है। समोशन लक्षमी सुरुप को पूजन होती है लक्षमी का और जो है सरस्वती को जो है जिनवाने के सुरुप में उस दिन पूजा होती है लक्षमी सरस्वती दोनों पूजा उसकी ग्रहाई है मानी गई है तो करनी चाहिए मेरे अभी प्राहे है अब आपके जीवन में संब्र अब एक कलशा स्थापना करना चाहिए लक्षमी पूजन के समय कलशा स्थापना का एक विधान आता है और कलशा जो है श्रीपल कहा जाता है उपर श्रीफल रखा जाता है और श्रीफल की महिमा मैं आपको आज बताओ वो भी एक महान लक्षमी का प्रतिक है वो भी श्रीफल स्रीमान बनाने के लिए बहुत जो है ये कहा जाता है कोई नारिल कहते है वो नारिल के कहते है कोला कहते है कोपनेट कहते है गरी कहते है गोला कहते है कोपरा कहते है स्रीपल अनेक नाम इसके जाने जाते है स्रीपल स्रीपल स्री ने लक्षमी और उसको फल देने वाला अगर क श्रीफल देने से रखने से स्रीवान बन सकते हैं और उसमें एक श्रीफल होता है एक आंक शी एक आंक की फल इसको मैंने कई पर प्रयोग किया यह सत है वह मैंने कई लोकों को दिया तो बहुत लोकों के गुनकारी और काम अनेकों काम हुए जो कभी सोच नहीं सकते कभी कलप तो जो है उसके दो आंख और एक मुह होता है एक अंक्षमी क्या होता है केवल आंक एक होता है और एक जो है आख होता है कि दोनों नेत्र खतमों कि मुह उता होता है जहां रखना है कि अपने को एक आंक्षी नारल का फली है अगर आपको मिलना बहुत कटिन है और किसी के भाग्य से एक आंक्षी एक आंक्षा नारल मिल जाता है तो आप समझेए आपके जीवन में संब्रत्य को आने में कोई रोक नहीं सकता आपके घर में, खाने, खिलाने और आपके जीवन में, तो आपके जीवन के अंदर विशेष्ट जो है प्रिणाम सुरूप जो है यह फल देने वाला एकांक्षी नारिलका होता है, तो आप जो है यहश्का विदी क्या होता है धन तेरेश के दिन इसको घर में लाईए और उसको घी और शिंदूर लगा करके एकांक्षी नारिल को, एकांक्षी नारिल का अब देखिए, एक एकांक्षी नारिल है, चैके यहां मूह है और ये एक आंख और इसकी जो रेखा इसकी पेचाल एंडिंडिज आती है और एक यहां से डंडिज आती है ये आंक का है ये आंक का है और नॉर्मल टेंकर का यह जो है अपना यह मूँ का है ऐसे दो ही धारी होती तिसरी धारी होती नहीं और दिक्कत क्या हो जाता है कई लोग आज कर डुप्लिकेट मिल जाते हैं कई लोगों कि क्या कर देते इसको घिस करके इसको भी घिस करके डुप्लिकेट बनाने वाले मार्केट दंदा बहुत च विजन में रख करके उसको लाल कपक्डा या चांदी के अंदर उसको रख करके के अगर में अगर सी जो लिए उसका मैमा यह है कि आप देने के लिए और खाने के लिए और जीने के लिए कभी भी जो है आपको दिक्कते में शुष नहीं करोगे वो अस्रीफाल आपको सीमान बनाते रहेगा जब तक उसकी ताकत सामरते हैं उसको जो है आप एक कुछ जापे है उसको जापे करते जाएए या कुछ भी नहीं आता है तो ओमरीम नमाज जापे करिए उसके सामने एक सो आट माला और वह अभी मंतित हो करके आपको अभी भूत करेगा जीवन को सारतक करेगा इसके अलावा हल्दी हल्दी जो है हल्दी भी जो है सुब लक्षमी के कुजन के टाइम पर हल्दी जरू रखिए ये देखिए ये जो है नॉर्मल नारेल है ये देखिए ये नॉर्मल नारेल है ये नॉर्मल नारेल है देखिए ये दो एक दो आँके है और एक नाख है उसके बाद ये मूख है ये जो है एक मनुश्च की आकरती टाइप का दिखता है एक आँख एक आँख एदर एक आँख और एक मूह अप देखती है आपके घरों में अगर नारल होगा तो इसी प्रकार होता है इसको जो है आप अगर कहीं मिल जाता है तो भागी समझे और सो भागी को बढ़ाने के लिए अगर कहीं नारल पूड़ते समय कहीं बड़े दुखानों में जहां बहुत नारल का लेन देन होता रहता है वहां इसको मिल जाता है इजी मिल जाता है परन्तु बड़े बड़े जगह मिलता है सामाने तुर पर सब डुप्लिकेट मिलता है आप आईए आप सभी को इसको जानकारी दिया अब हल्दी की महिमा बताओ हल्दी ऐसे आरो की कार आप सभी लोग ऐसे कोई भी भारत देश के अंदर हल्दी के बारे में न जानते हैं सभी लोग जानते हैं और हल्दी जो है अगर आपकी काली हल्दी के बारे में परसो बताया था और काली हल्दी मिल जाए तो ठीक है अगर नहीं मिलता है तो सामने तो पर जो हल्दी होती है उसको क्या करें, साहितिकार लिखते हैं, कि इस हल्दी को जो है, ले ले, एक नए गाट ले लेजी हल्दी, और पीले रुमाल के अंदर उसको रख दीजिए, पीला रुमाल जो होता है, पीला कपड़ा होता है, या कुछ भी पीला वस्तु के जो रंग के कपड़े आपके पा पाद हल्दी से रंग करके, हल्दी से रंग करके जो गोला होता, कोबरा होता है, उसको पुरा हल्दी से रंग दीजी, उसको भी पिले कपड़े में रख दीजी, उसके अंदर पांच सुपारी हल्दी से रंगे वे से पांच सुपारी रख दीजी, तज पश्याज जो है, बांध करके और ओम स्रीम स्रे नमा ओम स्रीम स्रे नमा ओम स्रीम स्रे नमा येश किर्टि संब्रद्य आपके जो है इससे क्या होगा येस से अने को एक जगा बांध दीजे घर के जो दर्वाजा है अने जाने का दर्वाजा है इसको ये गोला बांध दीजे इससे सभी प्रका करके बिक्र नाश होंगे आरों की हेल्थ उसके अंजर निकलने में जो रेंज है उसके निकलने में तरंग है और मंत्र शक्ति से उसके आपके घरों के अंदर जो आने वाले शारिरिक हैं मानसी जो कष्ट है वो नाश को प्राप्त होगा और इसी प्रकार लक्षमी जो है अग अगर इसको अगर हम तीजोर में रखते हैं तो और उसको धूप दिखाते हैं तो निश्चित रोपे न वह आपके जीवन में धन धानने कारिक बनेगा यह आप सभी लोग जो है यह बार-बार बता नहीं पाता हूं अने को साहित को देख करके यह प्रयोग बता रहा हूं तो मेरा जो यूट्यूब है नवग रहा तीरत का उसको स्प्राइज कर लीजिए उसमें ही आप जो है इसको वापी दुबारा सुनना चाहे तो दुबार सुन लीजिए यह दो प्रयोग जो है यह इस समय पर करने से मुझे यह हल्दी का नया है इतना मुझे कोई गेरेंटी न मैंने अपने पचास साल की उमर में आने को लोगों को यह प्रयोग करवाया तो वह सक्सिज रहा और सपल रहा और निशीत रूपे ना उसका कारिशित हुआ है हल्दी का यह पहली बार मैंने स्टडी में आया है आप लोग चाहे तो प्रयोग करके देख लीजिए और आप अगर अच्छा लगता है तो रख लीजे ने तो बाद में एक मेने दो में में सर्जेंट कर लेजिए और कुछ निया प्रयोग अगर कुछ अच्छा भला किसी का होता हो तो इसमें अगर पढ़ने में मेरे को आया आपको सुना दिया अगर आप प्रयोग कर क्योंकि अभी नाशक मंत्र हैं और बीजाक्षर सही हैं तो इसलिए जो है इसका प्रयोग कर सकते तो आप देख लीजिए और जिसको भी टाइम मिले वह कर लीजिए लक्षमी पुजन के टाइम पर यह दो प्रयोग बहुत सुन्दर रहेंगे इसके अलावा आप और एक कुछ चीजे जो यह महेशिगरी ने जो भी केस उगर किया हो उसके बारे में इस पर बोल चुका हूँ दुबारे बताओ इसके लिए एक विशेज जो है एक मेने का उन्हें टाइम मांगा था उसके पहले हम 24 तारिक को आज आज डिक्लेर कर दूँगा जितने सादों पर उन्होंने जो भी आरोप लगाया वो खुद सादू उपस्तित होंगे और अने को जुनके चेनल वाले भी उसको उपस्तित करके सबकी अपनी अभिप्रा उनका उत्तर जो है सटिक रूप से हम देंगे हमारा गिरनार है इसमें दूमत नहीं हमारा ही है और इसमें कोई दोराई नहीं हमारे प जूट नहीं है उसके बार हमारी संक्या अलॉप है उनकी उन लोगों की संक्या बहुत जादा इसमें दूमत नहीं परांत होने से अन्याइव हम सहन नहीं करेंगे ये भी आप लोग्ны carry हम लोग इसका कायर नहीं वीरफुरूश हैं हमारे साधू मोग बहुत सारे sela साधू लोग सद्ट रहापर चल करके साधू छोड़ी है हमारे स्रावक लोग भी इतने कटर रहे हैं चिप रहे हमारे न रही बात जो कही साधू ने ने शभु का उपयोग किया, कुछ गुजराती की आर्थ होने से अनर्थ शब्द निकाला, उसमें कुछ तत्य है, कुछ सत्य है, कुछ असत्य है, वहाँ आदा सत्य है, पूर्णता सत्य नहीं है, हाँ तो उसकी स्पष्टी करण अनेक सहित्तिकार वकील और जिन जिन साधूं पर हुआ है वे साधूं खुद उपस्तित रहेंगे और लायू चलेगा पारेश चैनल पर आधिनाज चैनल पर और अन्य चैनलों पर यहाँ लायू जो है मैं सोच रहा हूँ सबस्ष्ट को करेकरमखतमनें के पात सबस्ष्ट आरिक करन कर दें कि हूम अपना चाते हैं हूम वहां हमारा हक है नहीं हम लोकों क्या हमारे गहरंतों में, हमारा शाहित्यों में, हमारे संस्कृतियों में भगवार नीमिनात का क्या महत्त्तौ है, इसके बारे जानकरी के लिए हम सब एक हुआएंगे, और हमें जो है इस तक्त को संसार के सामने रख करके हम अपने तेखिये एक चलता है विमान के चाल पर एक चलता कच्वा के चाल पर बले हम कच्वे के चाल पर चल करके अपने गंतविस्तान को जरूर पोचेंगे देर है पर अंदेरे नहीं सत्य की जीत होती है तो देर से हो और होगी निश्चे तेना तो हम अपने और नहीं चा किसी धर्म के प्रति हमाय अपमान नहीं करेंगे और किसी धर्म के प्रतिवने घ्रणा नहीं है।